नमस्कार दोस्तों बोल्सकाय में आपका स्वागत है आज के समय में बालो का ज़र्णा रूसी गंजेपन की समस्याएं आम हो गई है ऐसे में सबसे पहला उपाय जो देहान में आता है वो हैं बालो में तेल लगाना और चमपी करना लेकिन फिर सवाल ये उटता है कि बालो की देखबाल के लिए कौन सा तेल लगाना ज्यादा बैतर होगा या फिर बालो के लिए सबसे सही तेल कौन सा है बहुत सोचने के बाद नारियल और बादाम का तेल ही दिमाग में आता है लेकिन इन दोनों में से कौन सा तेल है आपके लिए सबसे अच्छा अगर आप भी यही सोचकर कनफ्यूज हैं तो हम आपकी मदद करेंगे आपको दादेगे natural sources का इस्तेमाल बालों के लिए किया जाना चाहिए क्यूंकि ये healthy रहने का सबसे अच्छा तरीका है नारियल का तेल और बदाम का तेल दोनों अलग अलग नैचरल तत्वों से भरपूर होते हैं लेकिन आपके बालों के लिए क्या सबसे सही है ये पता करने के लिए आईए इनके गुड़ों के बारे में जानते हैं नारिल का तेल आपके बालों के लिए कैसे मदद कर सकता है वो बेजान ली जी नारिल तेल मीडिया चेन फैटी एसिड का सबसे अच्छा नैचरल सोर्स है ये एक खास प्रकार का एक एसिड है जो आपके शरीर को अच्छी तरह से पोशन देता है इसमें जिवाणू रोधी और रोगाणू रोधी गुण भी होते हैं ये आपके बालों के रूखे पन को दूर करने में मदद करता है ये कैलसियम और मैगनीजियम जैसे पोशक तत्वों से भरपूर होता है जो आपके बालों को पोशन देते हैं नारियल का तेल आपके बालों के रोम को मजबूत करता है, बालों का जढ़ना असानी से रुख जाता है, साथ ही आप regular नारियल तेल का इस्तिमाल करके गंजपन की समस्या से बच सकते हैं. वहीं बदाम के तेल के बारे में बात करें, तो ये विटामिन E का एक बहुत ही समरद स्तिरोथ है, इस परकार ये बालों के विकास में मदद करता है, नियमे तरूप से बदाम के तेल का इस्तिमाल करने से बालों की गुरवत्ता भी बहतर होती है, बदाम का तेल विटामिन E B6 और B2 होता है जिससे रूसी की समस्या भी चले जाती है। अब बात करते हैं कि कौन सा तेल चुनना चाहिए। अगर आपके हलके बाल हैं तो नारियल का तेल आपके लिए सबसे सही है क्योंकि ये बालो को और ज्यादा वॉल्यूम देगा। अगर आपके रूके बाल हैं तो बादाम का तेल लगाने से आपके बालो को सारे पोश्य क्तत्व मिल जाएंगे। क्यानल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूलें